Welcome to zero loss option trade. दोस्तों, जीरो लॉस ऑप्शन trade हमारा एंड्रॉइड ऐप है। आज हम बात करेंगे Intraday Trading आप कैसे करेंगे। Intraday Trading के बारे में जो कुछ मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ वो चीज आपके ट्रेडिंग एक्सपीरियंस को पूरी तरह बदल देगी। देखिए, बात कर रहे हैं Intraday Trading की। Intraday Trading सबसे ज्यादा पॉपुलर है। कई बार ऐसे आपने सुना होगा वीडियोस में या टीवी चैनल्स पे कि Intraday Trading बड़ी रिस्की होती है, उसको आपको नहीं करना चाहिए, इसकी बजाय आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कीजिए। लेकिन Intraday Trading का एक नजरिया ये भी है कि अगर ये नहीं होता तो फिर हम में से बहुत सारे लोग ट्रेडिंग के लिए आते ही नहीं थे, क्योंकि अगर हमको ऐसा पता लगता है एक छोटी सी कैपिटल से ये पॉसिबल है कि हम ज़्यादा पैसा बना सकते हैं और एक घंटे के अंदर पैसा बना के ला सकते हैं, ये सोच के तो हम आ गए हैं। नहीं तो कोई हमसे तीन साल, पाँच साल, दस साल में पैसा बढ़ाने को बोलेगा तो इतना पेशेंस किसके पास है? खास तौर पे ट्वेंटीज थर्टीज में जो लोग हैं उनके पास तो नहीं है। तो हम Intraday Trading के बारे में बात कर रहे हैं कि कम से कम कैपिटल में आप ऐसा मॉडल बना सकते हैं। ये भी नहीं कहूंगा कि वो जो कह रहे हैं रिस्क की बात वो गलत है, लेकिन अगर सही तरीके से टाइम डिसिप्लिन और टारगेट डिसिप्लिन की बात करें तो आप Intraday Trading कर सकते हैं। तो टाइम डिसिप्लिन क्या है? व्हेन टू trade, कब आपको trade करना चाहिए, व्हेन टू trade कब करना चाहिए? सुबह दस बजे और दिन में दो बजे। क्यों दस बजे एक बार trade करेंगे तो क्या ऐसा है दस बजे हम खरीदें और दो बजे बेचें? नहीं दोस्तों, गलत समझ रहे हैं। दस बजे आप पोजीशन बनाएंगे और आधे से एक घंटे में प्रॉफिट बुक कर लेंगे। दो बजे पोजीशन बनाएंगे और आधे से एक घंटे में प्रॉफिट बुक कर लेंगे। मतलब दस से ग्यारह और दो से तीन बजे के बीच में आपका Intraday Trading का बेस्ट टाइम रहेगा। टेन ए एम अगर आपको सुबह का टाइम स्लॉट मिलता है, अगर सुबह आप बिजी हैं और आप लंच में काम करना चाहते हैं अपने ऑफिस की छुट्टी में लंच में, तो तब दो से तीन के बीच में भी काम कर सकते हैं। वाई, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है दोस्तों कि सुबह सुबह ग्यारह बजे तक, इलेवन थर्टी तक जितना भी वॉल्यूम आता है वो वॉल्यूम खत्म होने लगता है। उसके बाद यूरोप का मार्केट सेटल होता है। तो यूरोप का मार्केट सेटल होने के बाद में बाजार फिर से डायरेक्शन लेता है, नहीं तो बीच में ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में अचानक से डिप्स आते हैं, आपका प्रॉफिट अचानक से गायब हो जाता है, स्टॉप लॉस अचानक से हिट हो जाते हैं। स्टॉप लॉस क्या होता है? एक ऐसा ऑर्डर हम लगा के रखते हैं जिससे हमारा लॉस कंट्रोल हो जाता है अपने आप। हाउ टू पिक stocks, दोस्तों इस video के आखिर में मैं आपको बताने वाला हूं दो स्क्रीनर्स फ्री ऑफ कॉस्ट जो आपको ऐसे stock पिक करना दिखाएंगे कि आप हर रोज का अच्छा खासा प्रॉफिट बनाएंगे। मतलब साल का पांच से दस लाख प्रॉफिट, दस साल में एक करोड़ से ज्यादा का प्रॉफिट उन स्क्रीनर्स की वजह से। तो वो स्क्रीनर्स कौन से, लेकिन स्क्रीनर से पहले आपका सवाल है इंस्ट्रूमेंट क्या होना चाहिए, हम किस में trade करें, क्योंकि अधिकतर लोग तो आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी ऑप्शन में trade करते हुए दिख रहे हैं। इक्विटी कैश में जब आप काम करने जाते हैं तो आपको लगता है कि बहुत कम पैसा है हमारे पास, दस हजार रुपये अगर हमारे पास तो फोर्टी थाउजेंड की लिमिट मिलेगी, उसमें अगर हम trade करेंगे एक परसेंट कमा भी लिया तो चार सौ रुपया मिलेगा। निफ्टी बैंक निफ्टी ऑप्शन में तो हजार दो हजार रुपया एक दिन में मिल सकता है। लेकिन दोस्तों देखना यह है कि क्या ये जो मेथड हम बात कर रहे हैं सस्टेनेबल है।
ऐसा नहीं हो कि आप एक बार बड़ा बड़ा प्रॉफिट लेने की बात कर रहे हैं लेकिन बाद में आप उसका नुकसान कर लेते हैं। तो निफ्टी बैंक निफ्टी ऑप्शन में जब आप काम करते हैं, मानता हूं मैं आपको बड़े बड़े प्रॉफिट्स होते हैं, लेकिन लगातार 10 दिन के रिजल्ट्स ईमानदारी से निकालिए और फिर देखिए कि कितना परसेंट आप अपनी कैपिटल पे निकाल के लाए हैं, कितना अपना माइंड स्पेस एंगेज किया है। तो इक्विटी कैश में काम करना ज्यादा सजेस्टेड इसलिए है कि निफ्टी बैंक निफ्टी ऑप्शन में अगर आप काम कर रहे हैं तो ये पॉसिबिलिटी बनेगी कि चलो ठीक है, हम सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी पे ही ध्यान दे रहे हैं, लेकिन इक्विटी कैश में जब आप कर, काम करते हैं तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी आप तैयार हो रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए भी तैयारी कर रहे हैं। आपका ध्यान सिर्फ नेरो नहीं है, सिर्फ एक ही चीज में अटके हुए नहीं है आप इंडेक्स में। आप यहाँ पे बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज के बारे में स्टडी कर रहे हैं और वो स्टडी धीरे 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 इकट्ठी होती जा रही है आपके बैक ऑफ द माइंड में। तो ये जो इक्विटी कैश की स्टडी करते हैं आप स्टॉक ऑप्शन और स्टॉक फ्यूचर के लिए भी तैयार हो रहे हैं। तो शुरू में तो हम एक मॉडल तैयार कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद बहुत सारा पैसा कमाया जा सकता है। स्टॉप लॉस वन परसेंट का आप रखने वाले हैं और when to book one percent का स्टॉप लॉस, कई बार लोग कहेंगे सर स्टॉप लॉस होने के बाद में हम वापस चला जाता है। तो चलिए अभी पहले स्क्रीनर में बता देता हूँ स्क्रीनर कौन से। एक यहाँ पे स्क्रीनर आपको दिख रहा है शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट, चार्ट इंक में दिखता है शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट स्क्रीनर आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये लिस्ट आपके सामने आती है, कहाँ से, ये स्क्रीनर में मैंने क्लिक किया दोस्तों, तो शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट में वो चीजें दिख रही है जो अभी कुछ समय के लिए इनमें ब्रेकआउट आया। मैंने क्लिक किया शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट को, एक सामने लिस्ट आएगी मेरे। अगर बार बार आप अपने मोबाइल फोन पे, स्मार्टफोन पे ये स्क्रीनर खोलते हैं तो एआई की वजह से वो आपको खुद ही सजेस्ट करने लगता है। जिस स्क्रीनर को आप बार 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 खोलते हैं, एआई को पता है कि आप उस स्क्रीनर को बार बार खोलते हैं तो ये बहुत तेजी से आपके लिए वो स्क्रीनर खोल देगा, तो आपको trade करना बड़ा आसान होगा। अब यहाँ पे एक लंबी लिस्ट आ जाती है सामने जिससे आप कंफ्यूज होने लगते हैं। तो उसका एक तरीका क्या, हम लोगों को ये देखना है कि सबसे ज्यादा वॉल्यूम कहाँ हो रहा है। क्लिक किया हमने, सबसे ज्यादा वॉल्यूम सबसे ऊपर आ गया, तो हमको यहाँ पे रतन इंडिया पावर का नाम दिख रहा है एट पॉइंट फाइव रुपीज, ये बहुत छोटा पेनी stock जैसा दिख रहा है। एक इलेक्ट्रो स्टील कास्टिंग लिमिटेड, फिर डीपीएससी दिख रहा है, मार्क्सन फार्मा दिख रहा है, स्वान एनर्जी दिख रहा है। इसमें दो तरीके हैं, या तो आप सबसे ज्यादा वॉल्यूम जिनमें हो रहा है उनमें पोजीशन बनाएं, जाके ट्रेंड लाइन में चेक करेंगे कि स्ट्रांग परफॉर्मर इनमें से कौन है। दोस्तों आपको चेक करने में पांच मिनट में आप आठ से दस कंपनीज को देख सकते हैं स्ट्रांग परफॉर्मर कौन है। तो जैसे उसका तरीका, ट्रेंड लाइन में गया, मैंने यहाँ पे लिखा ट्रेंड लाइन डॉट कॉम, ये ट्रेंड लाइन सामने आ गया। वहां पे मैंने किसी भी stock का नाम लिखा तो वहां मुझे पता लगता जाएगा कि वो स्ट्रांग परफॉर्मर है या नहीं है। तो एक तो तरीका है ज्यादा वॉल्यूम वाले stock में आप पोजीशन बनाएं अगर वो स्ट्रांग परफॉर्मर है, और नहीं तो फिर ज्यादा प्राइस वाले stock में आप पोजीशन बना सकते हैं। तो ज्यादा प्राइस वाले stock अगर क्लिक करने हैं तो सबसे बड़ी प्राइस या मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज दिख रहा है, सीडीएसएल दिख रहा है, कैपिटेक दिख रहा है, कैपलिन पॉइंट दिख रहा है, इनमें आप पोजीशन बना सकते हैं। कल के लिस्ट में कैपलिन पॉइंट दिख रहा था, अरबिंदो फार्मा दिख रहा था, केरेसिल दिख रहा था, वो सब आज इतने गुना बढ़ गए हैं, आठ परसेंट, आठ परसेंट, पांच परसेंट। आपको कितना चाहिए? हमको <clears throat> एक ही दिन में अगर trade कर रहे हैं तो हमने स्टॉप लॉस लगा लिया वन परसेंट का और बाकी हम एक से दो परसेंट का प्रॉफिट बुक करके बाहर हो गए, बहुत अच्छी बात है। अगर आपको लगता है नहीं प्रॉफिट स्ट्रेच करना है तो क्या करेंगे आप, पहले फोर्टी परसेंट प्रॉफिट बुक किया, फिर थर्टी किया, फिर थर्टी किया, तो आप साथ में कंट्रोल भी रखते जा रहे हैं। अगर बहुत तेजी से आगे भाग के जा रहा है तो बड़ा प्रॉफिट भी आपको मिलने वाला है। फिर when to book, दस बजे अगर आपने पोजीशन बनाई है तो टेन थर्टी या इलेवन तक आप प्रॉफिट बुक करेंगे। दो बजे पोजीशन बनाई है तो टू थर्टी या थ्री पी एम तक आप अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे दोस्तों। थ्री पी एम तक तो आपको करना ही है, वैसे टू फिफ्टी फाइव, टू फिफ्टी से टू फिफ्टी फाइव के बीच में कर लो। दो बज के पचास मिनट से दो से पच, दो बज के पचपन मिनट के बीच में आपको प्रॉफिट इसलिए बुक कर लेना चाहिए क्योंकि तीन बजे सारे डिस्काउंट ब्रोकर्स जो ऑनलाइन ब्रोकर्स है वो आपको आजादी नहीं देते हैं। फिर ऑनलाइन आपका जो Intraday Trading को स्क्वायर ऑफ करने का, तो वो अपने आप फिर ऑटो स्क्वायर ऑफ करेंगे। इसलिए हम आपसे कह रहे हैं टू फिफ्टी से टू फिफ्टी फाइव के बीच में, टू फिफ्टी से दो बज के पचास मिनट से दो बज के पचपन मिनट तक आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए इंट्राडे का। अगर आप नहीं करते हैं तो तीन बजे के बाद ब्रोकर किसी भी टाइम पे तीन दस पे, तीन पंद्रह, तीन बीस पे कभी भी ऑटो स्क्वायर ऑफ करेगा। अगले video में हम स्विंग ट्रेडिंग के बारे में भी बात करने वाले हैं दोस्तों। तो <clears throat> अगर आप इसमें कमेंट करते हैं, शेयर और लाइक करते हैं तो हम लोग यहां से चुन के कुछ कमेंट करने वालों को, कम से कम तीन अच्छे कमेंट वालों को एक पांच हजार रुपए का पूरा प्लेलिस्ट, कोर्स का प्लेलिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाले हैं। तो आपको एक चीज करनी है कि अपना एक अच्छा ग्रुप बनाइए, क्योंकि आपको एक अच्छा इकोसिस्टम चाहिए और उनके साथ लगातार डिस्कस करेंगे। वो आपसे सवाल करते हैं, आप उनसे सवाल करते हैं। आपकी दो आंखें लेकिन आपके एक ग्रुप की बीस आंखें हैं जो अलग-अलग जगह पर स्टडी कर रही है, तो आपको बहुत कुछ मिलेगा। तो दोस्तों मैंने क्या बताया Intraday Trading करने के लिए, Intraday Trading के लिए टाइम डिसिप्लिन और टारगेट डिसिप्लिन, दो चीजें, दो तरह का डिसिप्लिन मैंने बोला है। एक है टाइम, टाइम का डिसिप्लिन मतलब 10 से साढ़े दस और दिन में 2 से ढाई, ये टाइम डिसिप्लिन आपने रख लिया। और दूसरा टारगेट डिसिप्लिन। इससे क्या हुआ, आपका जो बेसिक प्रोफेशन है और आपके दूसरे जो भी काम है, होम मेकर हो सकते हैं, स्टडी करने वाले हो सकते हैं, बिजनेस करने वाले हो सकते हैं, अगर यहाँ पे ध्यान दे रहे हैं और अपने काम पे से ध्यान हटा दिया तो कोई फायदा नहीं है। दूसरा, ज्यादा लगातार देखते रहने से प्रॉफिट नहीं होता दोस्तों। तो एक बार सही पोजीशन बनाने के बाद स्टॉप लॉस लगा के आपको उसको छोड़ देना चाहिए, फिर मार्केट को अपना काम करने दीजिए। क्योंकि अगर आप सामने से देख रहे हैं तो आपने 150 में कोई शेयर खरीदा, फिर वो 51, 52 हुआ, फिर वापस 51 हुआ, 53 हुआ, फिर 51, 52 हुआ, इतने में आपने बुक करके बाहर आ गए। एक घंटे बाद जाके देखा तो क्या पता लगा वो 159 खड़ा है और आप कह रहे हैं अरे दो रुपए में बाहर निकल गया, रुकता तो मुझे 8-9 रुपए का प्रॉफिट हो सकता था। हो सकता था, लेकिन दोस्तों आपको मार्केट को अपना काम करने के लिए छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो ऐसा कुछ होना पॉसिबल नहीं है। तो ध्यान रखें कि एक बार सही पोजीशन बनाएं, स्टडी की, और स्टडी रोज रात को करो ना। आप यहाँ पे ये जो लिस्ट सामने आ रही है स्क्रीनर की, रोज इनको जाके यहाँ पे ट्रेंड लाइन में जाके स्टडी करो। आपने यहाँ पे नाम लिखा मार्क्सन फार्मा, अभी वहां पे जो जो नाम आ रहे थे, चलो एमसीएक्स आ रहा था तो एमसीएक्स को मैं जाके स्टडी करता हूँ कि एमसीएक्स के बारे में क्या लिखा है। तो मुझे एमसीएक्स स्ट्रांग परफॉर्मर है कि नहीं है, यहाँ क्लिक किया मैंने, तीन नाम लिखा, उसको क्लिक किया, उसकी डिटेल आई सामने मेरे। स्ट्रांग परफॉर्मर लिखा है, नहीं एक्सपेंसिव रॉकेट लिखा है, साथ में क्या नजर आ रहा है मुझे सिक्स इलेवन सिक्स वन। फिर अगर मैं इसमें पोजीशन बनाना चाहता हूं तो मैं चार्ट में ये देखना चाहूंगा कि क्या इसका ईपीएस बहुत तेजी से बढ़ा है क्या। तो चार्ट में एक नजर डाली मैंने, अगर ईपीएस बहुत तेजी से बढ़ा होगा और पिछले पांच दिन में अभी बहुत ज्यादा बढ़ नहीं गया बॉटम से, बॉटम से अगर पहले ही पंद्रह बीस परसेंट बढ़ चुका है तो फिर हमको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम पोजीशन बना लेंगे तो हमको दो तीन परसेंट निकालने का मौका तो मिल ही जाएगा। तो क्या चेक करना चाहिए आपको, एक तो एक हफ्ते का चार्ट जरूर देखना चाहिए और पहले ईपीएस चेक कर लेता हूं, फिर एक हफ्ते का चार्ट चेक कर लेता हूं। ये आपका तरीका रहेगा दोस्तों, बहुत सिंपल तरीका मैंने आपको बता दिया। देखो ईपीएस उसका बहुत ज्यादा बढ़ा तो नहीं है, बल्कि थोड़ा कम ही हो रहा है। और यहाँ पे एक हफ्ते का चार्ट मैं देख लेता हूँ, एक हफ्ते में नहीं दोस्तों, पहले बढ़ के और नीचे जाके फिर इसने ऊपर आना शुरू किया है। तो ये छब्बीस सौ तिरपन रुपए के आसपास का भाव था, वापस इसने उस लेवल को तोड़ा है। वन मंथ के चार्ट में देखे क्या महीने का हाई तोड़ रहा है, हाँ ये फिर से अपने महीने का हाई तोड़ने के करीब है, तो चांस बनते हैं कि आपको दो तीन परसेंट मिल जाए। ऐसे ही आप दूसरे stock को देखें, तीसरे stock को देखें, कहाँ मुश्किल आती है, बड़े आसानी से आप काम कर सकते हैं। अरबिंदो फार्मा है, आपका लैब है, सभी में आप पोजीशन बना सकते हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपको कमेंट तो करना ही करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। इंस्टाग्राम पे हमारा हैंडल फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम की लिंक दे रखिए। अप stocks में अकाउंट हमारे साथ अगर खोल लिया तो आपको इतने ज्यादा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं कि उस फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट खोलने में आप कभी भी नहीं पछताएंगे। तो नीचे लिंक दे रखी है, उसको मिस मत कीजिए। Thank you very much, bye.